आप सभी को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, महाशिवरात्रि आने वाली है और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि महाशिवरात्रि पर हम शिव शंकर का अभिषेक कैसे करें, उनकी पूजा किस प्रकार से करें। तो आज मैं आप सभी को महाशिवरात्रि की बहुत ही सरल pujavidhi करके दिखाने वाली हूँ। तो देखिए, महाशिवरात्रि पर अगर आप मंदिर जाकर पूजन कर रहे हैं तब आप इसी विधि से पूजन कर सकते हैं, और अगर किसी कारणवश आप मंदिर नहीं जा पा रहे हैं तब भी आप घर पर इस प्रकार बहुत ही सरल और साधारण तरीके से पूजन कर सकते हैं। तो देखिए, अगर आप घर पर पूजा कर रहे हैं तो आपको इस प्रकार एक चौकी लगा लेनी है और उसके ऊपर पीला या सफ़ेद या लाल रंग का एक कपड़ा बिछा लें। और देखिए, यहाँ फूलों का आसन देते हुए ये शिव परिवार की फ़ोटो है मेरे पास, तो मैंने विराजित कर ली है। और शिव परिवार में सभी इसमें सदस्य हैं, शिव जी, माता पार्वती, गणपति जी, नंदी जी, कार्तिकेय जी। और फूलों का आसन देते हुए हम यहाँ पर एक शुद्ध देसी घी का दिया रख लेंगे और दिया प्रज्वलित कर लेंगे और धूप रख लेंगे। और इसके बाद अब हम अपनी पूजा प्रारंभ करेंगे। तो देखिए, आपको इस तरह से एक साफ पात्र ले लेना है और कोशिश करें जो पात्र आप लें वो पीतल का या तांबे का हो और शुद्ध धातु का पात्र होना चाहिए। आप स्टील का पात्र अवॉइड करें। इसके बाद ये देखिए, स्वास्तिक बना रही हूँ मैं यहाँ पर चंदन से। सफ़ेद चंदन लिया है मैंने यहाँ पर, आप चाहें तो पीला चंदन भी ले सकते हैं और आप चाहें तो ओम भी बना सकते हैं स्वास्तिक की जगह पर। और इसके बाद यहाँ पर मेरे पास पत्थर के शिवलिंग हैं तो मैं विराजित करूँगी उन्हें। आप चाहें तो शिवरात्रि के दिन मिट्टी के शिवलिंग बनाकर भी पूजन कर सकते हैं। देखिए, शिव जी की जो पूजा होती है उसमें शिवलिंग के अभिषेक का एक विशेष ही महत्व होता है। तो अगर आपके पास शिवलिंग नहीं है घर पर पत्थर के, तो आप मिट्टी के शिवलिंग बड़ी सरलता से बनाकर उनका पूजन भी कर सकते हैं। इस तरह से देखिए, फिर हमें एक साफ जल का लोटा लेना है। आप कोशिश करें तांबे के पात्र में साफ जल भरें और उसमें थोड़ा गंगा जल जरूर मिला लें, क्योंकि शिव जी की पूजा में गंगा जल का भी एक विशेष ही महत्व होता है। और देखिए, जिस प्रकार से मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, आपको शिवलिंग पर जल इसी प्रकार से समर्पित करना चाहिए और एक धार लगाकर आपको जल समर्पित करना चाहिए। इसके बाद ये देखिए, यहाँ पर मैंने पंचामृत बनाया हुआ है अभिषेक के लिए। इसमें दूध, दही, घी, शहद, शक्कर या मिश्री डाल दें आप। इस तरह से पांच चीज़ों को मिलाकर पंचामृत बनाया जाता है। आप चाहें तो अलग-अलग चीज़ों से भी अभिषेक कर सकते हैं शिव जी का। मैंने यहाँ पर पांचों चीज़ों को मिक्स करके पंचामृत बना लिया है और इसकी जगह पर आप कच्चे दूध से भी अभिषेक कर सकते हैं। देखिए, वैसे तो महाशिवरात्रि पर शिव जी का कई चीज़ों से अभिषेक किया जाता है, गन्ने के रस से, मौसमी के जूस से, भस्म से, लेकिन मैं यहाँ पर सरल विधि आपको करके दिखा रही हूँ। तो देखिए, इस तरह से पंचामृत से अभिषेक के बाद हम वापस शुद्ध जल से अभिषेक कर लेंगे शिव जी का।
और शिव जी का आप ऐसे अभिषेक करें, एक भी दूध या दही का कण नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साफ कर लें शिवलिंग को। और फिर इसके बाद अच्छे से पोंछ लें शिवलिंग को। और ये जो जल है ये आपको या तो प्रसाद रूप में आप सब ग्रहण कर लें इसे, या किसी पौधे में डाल दें। और ध्यान इस बात का आप रखें कि तुलसी के पौधे में आपको इस जल को नहीं डालना है। और इसके बाद फूलों का और अक्षत का आसन देते हुए हम शिव जी को विराजित कर लेंगे। और इसके बाद समस्त शिव परिवार को गंगा जल का छींटा देते हुए हम भाव रूपी स्नान करा लेंगे। और इसके बाद गणपति जी को सबसे पहले टीका करेंगे और फिर शिव जी को और फिर नंदी महाराज को और फिर कार्तिकेय जी को। और फिर इसके बाद माता पार्वती को हम यहाँ पर हल्दी और कुमकुम का टीका लगाएंगे। आज के दिन ही माता पार्वती का और भगवान शिव शंकर का विवाह हुआ था, इसलिए महाशिवरात्रि को शिव और शक्ति के मिलन के रूप में भी मनाया जाता है। इस तरह से देखिए शिवलिंग का अभिषेक करने के बाद हम यहाँ पर उनका श्रृंगार कर लेंगे। यहाँ पर त्रिपुंड बना रही हूँ मैं सफ़ेद चंदन से। और अगर आप मिट्टी के शिवलिंग बनाकर उनकी पूजा कर रहे हैं तो देखिए अभिषेक के बाद उनका जो श्रृंगार है वो थोड़ा संभल कर करें, क्योंकि जो पार्थिव शिवलिंग होते हैं उनका थोड़ा खंडित होने का डर ज़्यादा होता है। इसके बाद देखिए सभी को हम अक्षत समर्पित कर देंगे। अक्षत जो आप पूजा में लेंगे उसे ध्यान रखें टूटे बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए। और इस तरह से देखिए फूल पर हम चंदन और अक्षत लगाकर दीपक का भी पूजन कर लेंगे। और इसके बाद देखिए शिव जी की जो पूजा में सबसे ज़रूरी चीज़ है वो बेलपत्र है। तो इस तरह से आप बेलपत्र ले लें, उन्हें साफ कर लें। और ये जो चिकना भाग होता है वहाँ आप चंदन से कुछ टीक लें। आप चाहें तो ओम नमः शिवाय भी लिख सकते हैं या ऐसी खाली टीक कर और इस तरह से चढ़ाएं कि जो चिकना भाग हो वो शिवलिंग पर टच होना चाहिए। और इस तरह से आप पाँच, सात, नौ, ग्यारह जितनी आपकी इच्छा हो आप बेलपत्र समर्पित करें शिव जी को। और गणपति जी को यहाँ लाल फूल और माता गौरी को लाल फूल और भगवान शिव शंकर को और कार्तिकेय जी को और नंदी महाराज को यहाँ पर हमने सफ़ेद फूल समर्पित किए हैं। और ये देखिए इस तरह से ये कांटेदार फल होता है धतूरे का, तो वो आपको मिल जाए तो वो समर्पित कर दें। वैसे तो शिवालय के सामने ये सारी चीज़ें बड़ी आसानी से मिल जाती हैं शिवरात्रि वाले दिन, तो इनमें से आपको कुछ भी मिल जाए, बेलपत्र, धतूरा, आंकड़े का फूल, बेलफल, आंकड़े का पत्ता, तो ये कुछ भी मिल जाए आप उससे पूजन कर सकते हैं। और इसके बाद देखिए गणपति जी को और नंदी महाराज को हमने यहाँ दूर्वा समर्पित कर दी है। और इसके बाद गणपति जी को और शिव जी को हम यहाँ पर जनेऊ समर्पित कर रहे हैं। अगर आपके पास जनेऊ नहीं है तो आप कच्चे सूत को सात बार लपेट कर जनेऊ का भाव करते हुए आप समर्पित कर सकते हैं। इसके बाद ये देखिए वस्त्र रूपी कलावा हमने समर्पित कर दिया है। और आज के दिन ही शिव विवाह हुआ था, इसलिए माता पार्वती को आप लाल चुन्नी जरूर भेंट करें। और कुछ सुहाग की सामग्री जितना आपका इच्छा हो, यहाँ मैंने सोलह श्रृंगार की सुहाग की सामग्री ली है। उसमें आप देखिए इस तरह से कांसे के बिछुए भी ले सकते हैं, या अगर आप सक्षम हैं तो अखंड सौभाग्य की कामना हेतु आप महाशिवरात्रि के दिन माता पार्वती को चांदी के बिछुए भी चढ़ा सकते हैं।
अगर आप घर पर ये सामग्री माता को चढ़ा रहे हैं तो इसमें से कुछ सामग्री आप अपने लिए रख लें और कुछ सामग्री आप प्रसाद रूप में सुहागिन महिलाओं में बांट सकती हैं। और अगर मंदिर में चढ़ा रही हैं तो वहीं पर चढ़ा रहने दें और एक दो सुहाग की सामग्री आप अपने लिए प्रसाद रूप में ले सकती हैं। अब हम सभी को सुगंध अर्पित कर देंगे और इसके बाद ये देखिए इस तरह से महाशिवरात्रि पर बेर के भोग का खासा महत्व है, तो आप इनकी व्यवस्था कर लें। और इसके बाद जो भी ऋतु फल हों आपके पास, आप उनका भोग लगा सकती हैं। चूँकि महाशिवरात्रि पर ज़्यादातर सभी लोगों का व्रत होता है तो कुछ इस तरह की ही हम भोग प्रसाद अर्पित करेंगे जो व्रत में खाया जा सके। और मिठाई में हम यहाँ पर पेठा अर्पित कर रहे हैं भोग में। आप चाहें तो दूध से बनी कोई मिठाई भी अर्पित कर सकते हैं या खीर बना सकते हैं साबूदाने की या सामक के चावल की। इसके बाद देखिए हम जल अर्पित कर देंगे। अब इसके बाद हम आरती की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैं कपूर आरती कर रही हूँ। आप चाहें तो जो जो दीपक आपने स्थापित किया था पूजा की शुरुआत में, आप उससे भी आरती कर सकती हैं। और कपूर आरती इसलिए क्योंकि भगवान शिव शंकर को कपूर अत्यंत प्रिय है। तो इस तरह से गणपति जी की, माता पार्वती की, भगवान भोलेनाथ की, नंदी जी की, कार्तिकेय जी की, समस्त शिव परिवार की हम आरती उतार लेंगे। और इसके बाद पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा याचना कर लेंगे और पूजा के अंत में दक्षिणा निकाल देंगे। दक्षिणा से हमारी पूजा में अगर कोई कमी रह गई होगी तो वो पूरी हो जाएगी। और इसके बाद जो चौकी आपने पूजा की लगाई है उसके चारों तरफ गंगा जल की तीन बार फेरी देकर पूजा का आचमन कर लेंगे, शुद्धिकरण कर लेंगे पूजा का। आशा है वीडियो आप सभी को पसंद आया हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।